क्या वाकई फडणवीस के आरोपों में दम है क्या कि आप उनको गिरफ्तार करने वाले थे?
जो गलती करेगा उसको तो भुगतना ही पड़ेगा।
मतलब आपकी सरकार आई Nana Patole जी, तो आप कह रहे हैं devendra fadnavis के पुराने ये केस आप खोलेंगे, ऑपोजिशन लीडर्स के फोन टैप करके उनको ब्लैकमेल करने के और उनको जेल में डालेंगे। देखिए आपकी हाईकमांड तो यही कहेगी Nana Patole को बना दो, लेकिन आपके सहयोगी माने तब ना। उसके बाद bjp से मोहभंग कैसे हो गया? बहस हुई मतलब मीटिंग।
बहस हो गई तो फिर बहस होने से मीटिंग कैंसिल कर दी गई। तो जब देश के प्रधानमंत्री सांसद की बात नहीं सुनना चाहते,
लेकिन uddhav thackeray गुट की तरफ से तो हर दिन पिछले दो तीन महीने से कहा जा रहा है आप सीएम फेस प्रोजेक्ट करो। क्या आपको जरा सा भी शक है कि uddhav thackeray फिर से bjp के साथ जा सकते हैं? एनसीपी sharad pawar गुट का congress में मर्जर हो जाएगा और सुप्रिया सुले को congress की तरफ से सीएम कैंडिडेट प्रोजेक्ट कर दिया जाएगा। ajit pawar के लिए दरवाजे खुले हैं क्या कि आप और rahul gandhi और महाविकास अघाड़ी हिंदुओं को बांटने की कोशिश कर रहे हैं, आप मुसलमानों को एकजुट रखना चाहते हैं। चुनाव में आप हार पे हार आपकी हो रही है, इसीलिए आपने ये जाति कार्ड नया निकाला है, इससे शायद congress दोबारा जिंदा हो। उसके बाद bjp का कहना यह कि धोखा shivsena ने किया, uddhav thackeray ने किया bjp के साथ और maharashtra की जनता के साथ, क्योंकि जनादेश उन दोनों के साथ था, वो आपके साथ चले गए सरकार बनाने के लिए, कुर्सी के लिए। उसके बाद जो कुछ हुआ वो तो होना ही था। ये इस बार चुनाव के बाद कुछ भी हो सकता है। ये दो पार्टियां इधर वाली sharad pawar की और uddhav thackeray की, इनमें से कोई भी उधर भी जा सकता है और इधर वाले शिंदे और ajit pawar वो भी उधर जा सकते हैं। कहीं maharashtra में ऐसा तो नहीं कि बड़ा इंडिया गठबंधन ना बनाकर आप गलती कर रहे हैं। ये congress छोड़कर गए क्यों थे? उसके बाद bjp से मोहभंग कैसे हो गया?
बैसाखी पे सरकार आ गई है, अभी रुको, अभी थोड़ा दिन रुको, ज़्यादा दिन नहीं।
आपका असेसमेंट क्या है, congress की इतनी बुरी हालत क्यों हो? maharashtra का अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा? maharashtra में विपक्ष का अगला नेता कौन बनेगा? ये देश का सबसे अच्छा प्रधानमंत्री अब तक का कौन है? अगला प्रधानमंत्री कौन है?
अगला प्रधानमंत्री rahul gandhi। अभी maharashtra में हमको बहुमत की सरकार लाने दो, क्या होता देखो।
हाँ, eknath shinde को महाविकास अघाड़ी में ले सकते हैं? क्या uddhav thackeray महायुति में जा सकते हैं? Nana Patole सीएम बनेंगे? अमित शाह।
सबसे देश का फेलियर गृह मंत्री।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, मैं हूं Manak Gupta और अब मुंबई में मेरे साथ हैं आज maharashtra के congress के अध्यक्ष Nana Patole. भाऊ, बहुत स्वागत आपका News24 पर।
धन्यवाद। मैं maharashtra में आपका स्वागत करता हूं और maharashtra की इस बार विधानसभा की चुनाव में सत्ता परिवर्तन डिसाइड है और maharashtra में एक अच्छी सरकार महाविकास आघाड़ी लाएंगी और ये संदेश आपके माध्यम से पूरे देश में जाए।
ठीक है, अब ये बहुत ही क्लीशेड है, मतलब हर कोई यही इस बात इस तरह की बात करता है, लेकिन मुझे भी कहना पड़ेगा, क्या मैं maharashtra के अगले मुख्यमंत्री का इंटरव्यू कर रहा हूं क्या?
देखो, मैं फल की चिंता ये मेरा कभी स्वभाव नहीं रहा है, कर्म को ज़्यादा मैं विश्वास करता हूँ। और आज मेरा maharashtra बचाना ये मेरे लिए सौभाग्य है। मैं छत्रपति शिवाजी महाराज की विचारधारा को मानने वाला एक कार्यकर्ता हूँ, शाहू फुले अंबेडकर विचारधारा को मानने वाला एक कार्यकर्ता हूँ और हमेशा इस विचारों ने maharashtra को सुरक्षित रखा। लेकिन maharashtra में 2014 से जो 2019 तक फडणवीस की जो सरकार थी और जो अभी ढाई साल eknath shinde और भाजपा सपोर्टेड जो गवर्नमेंट maharashtra में है, इन्हें maharashtra की इस विचारधारा को ख़त्म करने का काम किया और maharashtra की इंडस्ट्रीज, बड़े-बड़े उद्योग और maharashtra का पैसा लूट कर गुजरात को देने का काम इन लोगों ने किया है। maharashtra को गिरवी रखने का काम गुजरात को ये लोगों ने किया और इसलिए मैं maharashtra बचाना ये मेरा दायित्व पहले बनता है और उसके बाद जो भी हाईकमांड डिसीजन लेंगे उसको हमको सबको सहमति देना।
भाऊ ये ना आप, आप ठीक है, देखिए आपकी हाईकमांड तो यही कहेगी nana patole को बना दो, लेकिन आपके सहयोगी माने तब ना, shivsena uddhav thackeray गुट, sharad pawar गुट, वो माने तब बात है, वो तो कहाँ मान रहे हैं।
देखो, देखो आपको हमारी हाईकमांड का स्वभाव याद है, उनने एक बार डिसीजन लिया है कि वो डिसीजन से वापस नहीं होते। जो भी हो, हमारा अलायंस भी, जैसे कल sharad pawar जी ने कहा कि जिसके, अ, ज़्यादा एमएलए रहेंगे उसी का मुख्यमंत्री होगा, कल sharad pawar जी ने कहा। तो इसका मतलब है कि हमारा अलायंस भी जो भी हमारा हाईकमांड डिसीजन लेगा उसको सपोर्ट करेगा।
लेकिन uddhav thackeray गुट की तरफ से तो हर दिन पिछले 2-3 महीने से कहा जा रहा है आप सीएम फेस प्रोजेक्ट करो, uddhav thackeray सीएम पहले 2.5 साल रह चुके हैं और अभी भी वही सीएम बनना चाहिए, यानी दावा उनका अभी भी बरकरार है। आपको, आप बताइए उनको कैसे मैनेज करेंगे?
देखो, uddhav thackeray साहब, sharad pawar साहब और हम लोगों ने बैठ के डिसाइड किया कि महाविकास आघाड़ी करके हम लोगों के सामने जाएंगे। हमारे पार्टी के कार्यकर्ता, shivsena के कार्यकर्ता या sharad pawar जी के पार्टी के कार्यकर्ता, स्वाभाविक है कि अपने अपने पार्टी का मुख्यमंत्री बने, ये बा-, बात करना ये स्वाभाविक है। तो मुझे नहीं लगता कि उद्धव जी हो या sharad pawar जी हो या हमारी, अ, लीडरशिप हो, ये इस तरह की बातें कोई नहीं कर रहा है। लीडरशिप में नहीं हो रही, नीचे कार्यकर्ताओं में हो रही है। तो इसको आप बहुत ज़्यादा इसमें नहीं लिए।
नहीं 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 नहीं, आदित्य ठाकरे ने बार मुझे खुद भी बताया था और उनके पार्टी के प्रवक्ता रोज मेरे शो पर आकर डिबेट में भी खुलकर कहते हैं, उनके नेता सारे कहते हैं।
वही तो कहा, उद्धव जी कह रहे क्या, sharad pawar जी कह रहे क्या, या nana patole या rahul gandhi जी कह रहे क्या, हमारे खड़गे जी कह रहे क्या, नहीं कर रहे। तो नीचे में तो आपको तो अब सभी दल के नेताओं में, कार्यकर्ताओं में ये बात चलती रहती है।
आपने इस बारे में सोचा है कि अगर मान लीजिए uddhav thackeray को सीएम बनाने का ऑफर bjp दे दे क्या आपको जरा सा भी शक है कि uddhav thackeray फिर से bjp के साथ जा सकते हैं?
मानक जी, आपको एक बताऊं कि जिस तरह से उनको जो तकलीफ उन लोगों ने दी है bjp ने, उनका घर तोड़ा गया, उनको परेशान किया गया, sharad pawar जी को वही, अ, उन लोगों ने स्थिति की, तो यह असंभव है। ये मनगढ़ंत कहानियाँ जो लाई जाती है मा-, मीडिया के माध्यम से, ऐसा कुछ नहीं होगा। हमारा महा, अ, महाविकास आघाड़ी का अलायंस मजबूत से रहेगा और कोई, अ, अ, साइड नहीं जाएगा और एक साथ हम रहेंगे, लोग रहेंगे।
ajit pawar बार बार एनडीए में रहते हुए भी bjp से कई मुद्दों पर अलग राय रख रहे हैं। आपने देखा होगा नवाब मलिक को उतार दिया उन्होंने, जबकि bjp ने उन पर दाऊद इब्राहिम से संबंध के आरोप लगाए थे। ajit pawar एमवीए में आ सकते हैं क्या और उनके लिए दरवाजे खुले हैं क्या?
नहीं, इसमें तो एक बात है कि नवाब मलिक की बात आपने लाई है कि bjp का असली चेहरा अब सामने आया है। bjp बड़ी प्रिंसिपल की बात करती है, लेकिन प्रिंसिपल की बात करते हुए सत्ता के लिए वो कुछ भी कर सकती है। करप्टेड लोगों को जमा कर सकती है देश भर के, उनको पूरा वॉशिंग मशीन में धो के उनको क्लियर भी कर सकती है। अब नवाब मलिक के बारे में उनने जो कहा था कि इसका दाऊद से संबंध है, उनके फाइनेंशियल उनके, अम, ट्रांजिशन है, और उनको 17 महीने जेल डाला।
जेल में डाला 17 महीने।
अब वही इनके अलायंस में कैंडिडेट है महायुति के नवाब मलिक। अब ये किस आधार पर maharashtra की जनता को वोट मांग रहे हैं? तो bjp का असली चेहरा, क्योंकि maharashtra एक कल्चरल स्टेट है, maharashtra मैंने स-, शुरुआत में कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज की विचारधारा पे चलने वाला स्टेट है, तो ऐसी जो गंदगी फैलाने का काम जो bjp करती है, उनको सबक सिखाने लोगों ने तय कर लिया कि झूठ के सिवाय इनके पास कुछ नहीं है, सिर्फ झूठ झूठ। नरेंद्र मोदी आएंगे, आ, maharashtra में तो झूठ बोलेंगे।
ajit pawar के लिए दरवाजे खुले हैं क्या nana patole जी?
जो sharad pawar जी डिसीजन लेंगे वो हमारे अलायंस को एक्सेप्ट रहेगा।
मंजूर रहेगा?
बिल्कुल, sharad pawar जी जो निर्णय लेंगे ajit pawar के बारे में, क्योंकि हम नहीं लेंगे निर्णय, जो डिसीजन लेना है sharad pawar जी को लेना है।
नवाब मलिक पर आपका स्टैंड क्या है? क्या दाऊद से उनके संबंध हैं या नहीं है?
मुझे लेकिन bjp जो आज उनके साथ है, bjp जो नहीं प्रचार करे या ना करे ना, अलायंस में तो है ना।
वो तो प्रचार नहीं कर रही है उनके लिए। हाँ।
अब उसको प्रचार नहीं करे, इतना एक फेज में चुनाव है, दो सौ अट्ठासी एम एल ओ का, अ, कैंपेन करना है, तो हर नेता, हर नेता, अ, अ, विधानसभा के सदस्य का प्र-, अ, उम्मीदवार का प्रचार करने तो नहीं पहुंच सकता, लेकिन ajit pawar जाके आ गए ना।
हाँ, गए।
eknath shinde उनके कैंडिडेट का कैंपेन कर रहे हैं, bjp उनके कैंडिडेट का कैंपेन कर रहे हैं, तो समय कम है तो सब अपने अपने इससे कर रहे हैं, लेकिन अलायंस में तो है। और अलायंस में जब है
महाविकास अघाड़ी की सरकार में नवाब मलिक मंत्री थे, जब उन पर यह दाऊद से संबंधों के आरोप लगे, उनको जेल डाला गया, तब आपने उनका बचाव किया, बिल्कुल किया।
बराबर।
अब जब वो महायुति में है, आपका स्टैंड क्या है?
अब bjp जो केंद्र में इनकी सरकार है, उनको जो भी इनके पास पेपर्स मिले हैं उस आधार पे दाऊद से उनका संबंध लगाया। अब bjp से हम पूछना चाहेंगे ना, हमारे को तो तुम बात की बात, फ्यूचर में क्या होने वाला है, वर्तमान में जो स्थिति है bjp की असली असलियत लोगों के सामने आई है।
उसी तरह अजीत दादा के ऊपर बोलिए जरा, जब सत्तर हजार करोड़ के घोटाले का आरोप bjp ने लगाया, devendra fadnavis चक्की चक्की पीसिंग पीसिंग कर रहे थे, अब वो उनके साथ हैं एनडीए में, महायुति में, लेकिन पलटकर वो कहते हैं कि अब महाविकास अघाड़ी को भी बताना चाहिए ajit pawar करप्ट हैं या नहीं है, या ईमानदार है।
फडणवीस को मेरा एक सवाल है, तो दोनों तुम 2014 में जिस तरह से ajit pawar ये कैसे घोटाले घोटालेबाज है, सत्तर हजार करोड़ रुपए का घोटाला कैसा किया, ये सब बातें कर रहा था, चक्की पिसिंग पिसिंग, तो अब उसके साथ में बैठकर फडणवीस maharashtra में आ, सत्ता में बैठे हुए हैं। तो मैंने तब से यही कह रहा था कि bjp कितनी सत्ता के लिए झूठ बोल सकती है, उसका maharashtra की जनता को समझ आ गया है।
मैं समझ गया,
तो इसलिए मुझे इस पे बहुत बातें करने की जरूरत नहीं है।
मैं समझ गया, मैं समझ गया भाऊ, मैं समझ गया कि आपने अपने दरवाजे खोले हुए हैं। <laughs> आप कुछ नहीं बोलेंगे ajit pawar की एनसीपी के खिलाफ, क्योंकि इस बार मुकाबला काफी कड़ा लग रहा है। और अगर मान लीजिए हंग असेंबली हुई या दो चार पांच दस सीट का फर्क हुआ और ajit pawar को आप महाविकास अघाड़ी में लाने की कोशिश करते हैं, तो इसीलिए आप उनके खिलाफ फिलहाल कुछ कहना नहीं चाहते। क्या ajit pawar को अगर लाते हैं, आते हैं वो, तो ये भी एक संभावना है कि उनको सीएम का ऑफर दे दिया जाए?
मैंने कहा ना, हम लोगों से उसका उनका उनका कोई संबंध नहीं है। sharad pawar जी उनके परिवार का ये झगड़ा है, sharad pawar जी को डिसीजन लेना है, क्या करना है sharad pawar जी को करना।
ठीक है, ओके। इस बार योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी maharashtra के चुनाव में बटेंगे तो कटेंगे और एक है तो सेफ है, ये दो लाइनें कह रहे हैं। वो हिंदुओं को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। आरोप यह है कि आप और rahul gandhi और महाविकास अघाड़ी हिंदुओं को बांटने की कोशिश कर रहे हैं, आप मुसलमानों को एकजुट रखना चाहते हैं। क्या जवाब है आप?
मुझे तो एक बात का ताजुब लगता है कि बहुमत की सरकार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दस साल देश के प्रधानमंत्री रहे, बहुमत की सरकार, वो देश को यूनाइटेड नहीं कर सके, वो उनका फेलियर है, वो उनका फेलियर है। जब भी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा, खड़गे जी ने, कि हमारी शहादत हुई देश को यूनाइटेड रखने के लिए, देश के यूनाइटेड एकता के साथ रहे, उसके लिए हमारी दो दो शहादत हुई, इंदिरा जी हो या राजीव जी हो। लेकिन आज देश के प्रधानमंत्री बहुमत की सरकार में रहने के बाद भी देश एक नहीं है ऐसा अगर बोल रहे तो ये नरेंद्र मोदी जी का फेलियर है। और अपनी फेलियर वो maharashtra के भूमि में आकर वो कबूल कर रहे हैं, तो इसलिए इतना कमज़ोर प्रधानमंत्री देश ने पहली बार देखा, ये बात को हम अब समझ रहे हैं। एक रही बात देश में, वो congress पर ये आरोप लगा रहे, मैं उनको सवाल करना चाहता हूँ कि देश में जातियाँ किसने गिराई? मनुस्मृति ने गिराई। मनुस्मृति ने उस समय उच्च वर्गीय, फिर क्षत्रिय, फिर शूद्र, फिर अति शूद्र, इस तरह की जातियाँ किसने गिराई देश में? तो मनुस्मृति ने गिराई। तो मनुस्मृति के विचारधारा के लोग कौन है? तो bjp है, आरएसएस है। हमने जाति, हम, हमने देश की जातियों में नहीं, देश को जातियों में विभाजित किया, इन लोगों ने विभाजित किया।
लेकिन आपने यू टर्न तो लिया ना, आपने यू टर्न लिया।
नहीं, नहीं, मेरा कहाँ ही उठम लिया नहीं,
पहले बोलते थे जात पे ना पात पे, मोहर लगेगी हाथ पे।
तो हमने तो कहीं
2011 तक आरक्षण पर आपका स्टैंड बड़ा क्लियर था, लेकिन अब राहुल, अब इसीलिए तो आपको स्टैंड लेना पड़ा।
अब हम
कहा यह जा रहा है चुनाव में आप हार पे हार आपकी हो रही है, इसीलिए आपने ये जाति कार्ड नया निकाला है, इससे शायद congress दोबारा जिंदा हो जाए।
ये तो ना ना ना, ये गलतफहमी हो रही है। हम देश के हर जातियों को न्याय देना चाहते हैं जो नहीं मिला है। 2021 में जब राष्ट्रीय जनगणना जो होना था, सेंसस होना था, क्योंकि डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब की सरकार ने 2011 में जो राष्ट्रीय सेंसस किया, जनगणना किया, वो मोदी सरकार ने उसको डिक्लेयर नहीं किया, आज भी उसको पेंडिंग रखा है। 2021 में 10 साल के बाद दूसरी जनगणना, हर 10 साल में जो हमारा सेंसस होता वो क्यों मोदी जी ने नहीं किया? 20 साल, 20 साल, अभी, अभी आधा समय और चले गया, तो 25 साल में तुम देश के सेंसस नहीं करोगे तो कौन गरीब है कौन अमीर है इसका पता कैसा लगाओगे? और जो नीति आयोग के माध्यम से जो पिछड़े लोग हैं, जिनको अभी भी आज़ादी का सूरज नहीं देखा है, उनको मुख्यधारा में कैसे लाओगे? हमारा संविधान तो यही कहता है, राहुल जी यही तो बात कह रहे हैं, लेकिन उसको विपरीत बनाने का, क्योंकि दूसरा
वो तो अर्बन नक्सल कह रहे हैं, वो कह रहे हैं संविधान की किताब दे रहे थे, अर्बन नक्सल हैं वो तो।
अब जब मोदी जी, तत्कालीन राष्ट्रपति जी, उनको जब वो, वो किताब दे रहे थे, वो भी तो रेड कलर की थी। तो bjp और आरएसएस ये नक्सल है, नक्सलवादी है। दूसरे ने किया तो वो नक्सल, वो आतंकवादी, और खुद करे तो देश प्रेमी। क्या इनको प्रमाण पत्र देने का अधिकार दिया है देश की जनता ने? ये किसी को भी कुछ बोले, ये ऐसा नहीं चलेगा। पहली बात तो 2014 में नरेंद्र मोदी जी ने जो वादे देश की जनता को किया था, उस वादों का क्या हुआ? कभी-कभी हिंदू और मुस्लिम की झगड़े लड़ा लेंगे, कभी बौद्ध हिंदू की झगड़े लड़ा लेंगे, उसी में देश की राजनीति नहीं चलेगी। पावर जो तुम्हारे हाथ में जनता के लोगों ने दिया है, उसका यूज देश की जनता के लिए होना चाहिए, मुट्ठी भर लोगों के लिए नहीं।
ओके,
जो नरेंद्र मोदी जी और bjp कर रही है, ये कदापि maharashtra में नहीं चलेगी। हरियाणा की राजनीति maharashtra में नहीं चलेगी। maharashtra यूनाइटेड है, maharashtra मोदी जी की हर चाल को समझता है, bjp और आरएसएस की चाल को समझता है। इसलिए पार्लियामेंट में मोदी जी को यहाँ से वापसी का टिकट निकाल के दिया था maharashtra ने। 48 एमपी में से 31 एमपीज महाविकास आघाड़ी के maharashtra में चुन के आए। तो ये वापसी का टिकट maharashtra से शुरू हुआ।
पर वोट परसेंट में अंतर बहुत कम था।
अब बताएं, हम उसका भी बताते हैं आपको, उसमें भी डर नहीं। अभी इस बार तो तुम देखिए विधानसभा में वोट परसेंटेज bjp का एकदम डाउन हो जाएगा। जिस तरह से गंदी राजनीति जो उन लोगों ने की है maharashtra में, ये बटेंगे कटेंगे तो उनकी लैंग्वेज वो खुद को बचने के लिए कर रहे हो।
कितनी सीटें बटेंगे तो कटेंगे।
उनको maharashtra को जो एटीएम बना के रखा है नरेंद्र मोदी जी ने और अमित शाह जी ने, उसके लिए इस तरह का एक आधा स्लोगन देकर दे, देश maharashtra के हिंदू को और मुस्लिमों को अलग अलग करने की जो कोशिश वो लोग कर रहे हैं, वो उनका फील गुड है, उनको करने दो। उनसे यही है, ये गंदी राजनीति है।
तो गंदी राजनीति कौन सी बता रहे हैं?
maharashtra के उद्योग गुजरात ले जाना ये गंदी राजनीति है। maharashtra के विचारधारा को खत्म करना ये गंदी राजनीति है। शिवाजी महाराज की प्रतिमा में पैसा खाया, उसमें भ्रष्टाचार किया, जो नरेंद्र मोदी जी ने उसका इनॉग्रेशन किया, शिवाजी महाराज की प्रतिमा गिर गई, उसको अपमानित किया गया, वो भी है ना गंदी राजनीति।
और पार्टियों को तोड़ना भी क्या?
maharashtra में जो पैसे से एमएलए को खरीदा जा रहा है, ये maharashtra में कदापि कभी नहीं।
भाव, एक आप भी मानेंगे ये बात कि पिछले चुनाव में जो मेजॉरिटी मिली थी, बहुमत मिला था, वो bjp और shivsena को मिला था। उसके बाद bjp का कहना यह कि धोखा shivsena ने किया, uddhav thackeray ने किया bjp के साथ और maharashtra की जनता के साथ, क्योंकि जनादेश उन दोनों के साथ था। वो आपके साथ चले गए सरकार बनाने के लिए, कुर्सी के लिए। उसके बाद जो कुछ हुआ वो तो होना ही था।
देखो, बंद कमरे में जो चर्चा हुई अमित शाह और उद्धव जी की, वो चर्चा तो बात, उद्धव जी अलग बात बताते हैं, वो अलग बात बताते हैं। हम नहीं गए उद्धव जी के पास, हम नहीं गए sharad pawar जी के पास कि हमारे साथ सरकार बनाओ। जब हमारे पास ये लोग आए तब मैडम सोनिया जी ने डिसीजन लिया maharashtra की जनता के लिए दोबारा इलेक्शन ना लगे, maharashtra में जनता के हित की एक सरकार बने और एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया गया और उस आधार पर maharashtra में महाविकास आघाड़ी की सरकार बनी। कोरोना जैसे एक बुरे समय के वक्त maharashtra की जनता को बचाने के काम हमारे महाविकास आघाड़ी सरकार ने किया।
मतलब उसी, उसी के लिए विचारधारा से कॉम्प्रोमाइज किया, समझौता किया। shivsena uddhav thackeray के साथ आपने गठबंधन किया।
बात समझ लो, हम maharashtra की जनता का हित सोचे। हमें कुर्सी की चिंता रहती तो हम सीएम बनते हैं, congress सीएम बनता है। हमारी नेता सोनिया जी ने उनकी हर आ, आपका बस रिकॉर्ड भी है कि खुद सोनिया जी ने कहा हमें सीएम नहीं बनना है, हमें डीसीएम नहीं बनना, हमें नहीं चाहिए, हम, मैं maharashtra की जनता के लिए ये डिसीजन ले रही हूँ। ये सोनिया जी का लाइन था और वो वादा हमने निभाया। ये तो ऐसा होता है राजनीति में कि भाई तुम आ रहे हो, हमारा सीएम बनता हो तो बात करो, नहीं तो जाओ तुम। हमने नहीं किया वो। हम maharashtra की जनता के लिए, उनके क्या वादे हुए थे bjp के और shivsena के, और आपको पता है इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष bjp के जेपी नड्डा कहते हैं कि स्टेट पार्टियां हमें पूरी खत्म करना है। तो उनकी नीयत क्या थी वो तो जेपी नड्डा ने कहा है। तो विचारधारा की बात अलग है, जिसके साथ दोस्ती करो उसी को मार डालो, ये bjp की bjp की जो नीति है उसका असर पड़ा maharashtra.
ओके, मतलब आपको मतलब आप ये साफ-साफ अभी भी खुलकर कहते हैं कि eknath shinde ने uddhav thackeray के साथ गद्दारी की है।
देखो, मैं किसी के घर में झांक के देखने की मेरी आदत नहीं है। क्यों eknath shinde बाहर गए उसका जवाब uddhav thackeray जी देंगे और उसका जवाब eknath shinde देंगे। sharad pawar जी और ajit pawar का क्या हुआ, कैसे क्या हुआ, वो उनका जवाब वो देंगे। वो मेरा, मेरा जवाब नहीं है। मेरा जवाब है, मेरे हाईकमांड का जवाब है कि हम maharashtra की जनता को एक सुरक्षित जीवन जीने का तरीका दे, उनको maharashtra को प्रॉपर डेवलप करे और maharashtra जैसे राज्य को महान बनाए।
इस बार बहुत सारे विश्लेषक ये कह रहे हैं कि इस बार चुनाव के बाद कुछ भी हो सकता है। ये दो पार्टियां इधर वाली, sharad pawar की और uddhav thackeray की, इनमें से कोई भी उधर भी जा सकता है और इधर वाले शिंदे और ajit pawar वो भी उधर जा सकते हैं। आपको भी लगता है कि इस बार कुछ भी हो सकता है?
मुझे तो हमारे अलायंस में नहीं लगता, इतना ही मैं कहूँगा।
आपकी तरफ से कोई नहीं जाएगा उधर, पर उधर से दोनों जा सकते हैं।
उनके यहाँ पे क्या हो रहा है मुझे पता नहीं। और उसे आपने अच्छा सब्जेक्ट निकाला, क्योंकि मैनिफेस्टो उनका जो है, उनके अलायंस का, महायुति का अलायंस, उनका मैनिफेस्टो अलग अलग आ रहा है।
पर शिंदे जी,
आज अमित शाह खुद ही अपना bjp का मैनिफेस्टो दिया, eknath shinde अपना मैनिफेस्टो निकाल रहे हैं, वो ajit pawar अपना मैनिफेस्टो निकाल रहे हैं, तो उनका तीनों का मैनिफेस्टो अलग अलग है। तो उनका क्या चल रहा है मुझे पता नहीं, लेकिन
आपके यहाँ भी तो uddhav thackeray जी ने अपना अलग निकाला।
कहाँ निकाला? आज हम सब लोग एक साथ मैनिफेस्टो निकाला, अलग किसी का नहीं है। महाविकास आघाड़ी का मैनिफेस्टो एक ही है, गारंटी भी एक ही है।
ओके, ऑल राइट। ये बड़ी चर्चा चलती है और दोनों तरफ से आरोप लगते हैं। जैसे फडणवीस जी कहते हैं कि जब महाविकास अघाड़ी की सरकार थी तब मुझे गिरफ्तार करने की पूरी साजिश थी। उधर से uddhav thackeray कहते हैं कि जब इनकी सरकार आई तो हमें गिरफ्तार करने की साजिश थी। आपको, आप तो maharashtra congress के अध्यक्ष हैं, महाविकास अघाड़ी सरकार में आप एक सेंट्रल रोल में थे। क्या वाकई फडणवीस के आरोपों में दम है क्या कि आप उनको गिरफ्तार करने वाले थे?
जो गलती करेगा उसको तो भुगतना ही पड़ेगा। maharashtra में जो अभी पुलिस महासंचालक डीजी के पोस्ट पे जो रश्मि शुक्ला को इन लोगों ने बिठाया, किस वजह से बिठाया? वो तो रिटायर हो चुकी है, दो साल का एक्सटेंशन देने का रीज़न क्या है? जो आईपीएस अधिकारी को अपोजिशन के फ़ोन टेपिंग करने का एलिगेशन, उनके ऊपर आरोप तो है ही, वो सिद्ध हो गया, इंक्वायरी में आ, ये हो गया, चौकसी में उसका आ, कि उसने फ़ोन टेपिंग किया, उनके ऊपर कार्रवाई हुई, एफआईआर दर्ज हुआ। ऐसे अधिकारी को पुनः दो साल का एक्सटेंशन देकर डीजी के पुलिस विभाग के मुख्य मुखिया बनाने का कारण क्या था? इसका जवाब वो दे। आखिरी पुलिस आईपीएस अधिकारियों से अपने अपोजिशन के लोगों को ब्लैकमेल करने की कोशिश फडणवीस ने किया। साढ़े सात साल से इस देश का राज्य का गृहमंत्री फडणवीस है। क्या इसी के लिए पुलिस का यूज किया जाता है? maharashtra में कानून व्यवस्था बिल्कुल है ना, वो तो एलिगेशन हमने लगाया था, वो तो प्रूव हो गया ना, प्रूव हो गया, उसके ऊपर केस चली रश्मि शुक्ला के ऊपर, तो मिसयूज तो किया ही है फडणवीस ने, अपने पावर का मिसयूज किया ही है।
आपके पास कोई सबूत है इन सबके? तो यानी, यानी आपकी तैयारी थी फडणवीस को कानूनी कार्रवाई करके गिरफ्तार करने की?
मैंने कहा मैं फडणवीस का नाम नहीं ले रहा हूं, मेरी बात समझ लो पूरी। मैं ये कह रहा हूं कि जो भी गलती करेगा कानून किसी को माफ नहीं करेगा। maharashtra के सत्ता का पावर सत्ता में बैठकर किसी ने उसका गलत यूज किया होगा और जो इंक्वायरी में आएगा तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी।
यानी आपकी सरकार अगर आ गई तो वो केस दोबारा खुलेगा?
बिल्कुल खुलेगा, जो भी इन्वॉल्व होगा उसको, क्योंकि हम लोग जो maharashtra में जो क्राइम रेट बढ़ा हुआ है, ये अच्छा अच्छा आईपीएस अधिकारी है, उसको इन लोगों ने परे करके रखा है।
आपने कहा ऑपोजिशन नेताओं के फोन टैप करवाए और उनको ब्लैकमेल किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
थोड़ा और विस्तार से बताइए ना, क्यों, क्यों फोन टैप करवाए और ब्लैकमेल कैसे किया, क्या किया उन्होंने?
ये दो, जैसे ajit pawar, जैसे अभी छगन भुजबल ने उसकी एक किताब निकाली, छगन भुजबल, आप तो नाम पहचानते हो उनका, उसको, उनको भी दो साल उन लोगों ने उसको जेल में रखा, वो अभी इनके महायुति में मिनिस्टर है। उन्हें किताब निकाली, वो किताब में ये लिखा कि मेरे पे ईडी का दबाव था, ईडी का दबाव मीन्स मोदी जी का दबाव था और इसलिए मेरे को इनके साथ आना पड़ा। तो ब्लैकमेलिंग नहीं है, मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूँ। उनकी क्या महायुति में मिनिस्टर है छगन भुजबल, वो खुद ने दो दिन पहले किताब,
पर ये तो राजनीतिक उठापटक, राजनीतिक खेल हुए, इसमें कानून कहां से आ गया?
राजनीति नहीं ना, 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 नहीं, ना, ना, देखो, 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 एक अगर आदमी शरीफ आदमी हो, उसके ऊपर झूठे एलिगेशन लगाकर उसको दबाव लाकर कि ईडी की कार्रवाई कराकर अपने साथ खींचना, ये पाप नहीं है? पाप नहीं है?
कानूनी तौर पर,
कानूनी तौर पर पाप है वो। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी कई बार ईडी को फटकारा कि आपने,
यानी छगन भुजबल पर जो आरोप हैं वो गलत हैं।
छगन भुजबल ने किताब लिखा, अभी दो दिन पहले ही प्रकाशित हुई उसकी
आपको लगता है ajit pawar को भी इसी तरह ब्लैकमेल करके ले गए?
ब्लैक, बिल्कुल वो ajit pawar भी वही कह रहे हैं कि मेरे को जो सत्तर हजार करोड़ का जो आरोप था, मुझे devendra fadnavis ने बुला के दिखाया कि ये किसने किया, क्या किया, मुझे तो इंक्वायरी करना पड़ेगा, कार्रवाई करना पड़ेगा, वो तो खुद ajit pawar ने कहा। तो मेरा ये कहना है कि ये ब्लैकमेलिंग करने की राजनीतिक व्यवस्था बनाई इन लोगों ने।
मतलब आपकी सरकार आई nana patole जी, तो आप कह रहे हैं devendra fadnavis के पुराने ये केस आप खोलेंगे, ऑपोजिशन लीडर्स के फोन टैप करके उनको ब्लैकमेल करने के और उनको जेल में डालेंगे।
जो भी इसमें इन्वॉल्व हो, जो भी, उनको छोड़ा नहीं जाएगा, क्योंकि इस तरह की गंदगी फैलाने का तो रिकॉर्ड पे आएगा ना, इंक्वायरी में तो जो आएगा ना, सबूत की बात थोड़ी कर रहा हूं मैं, जो हुआ है वो खुद अभी उनका मिनिस्टर लिखता है किताब में,
सबूत क्या है आपके पास? फडणवीस के अलावा और कौन था इसमें ब्लैकमेलिंग में?
जो भी इंक्वायरी में आएगा वो ना, मैंने फडणवीस का नाम थोड़ी बोल रहा हूं मैं,
क्या दिल्ली के नेताओं के भी नाम हो सकते हैं क्या उसमें?
जो भी इंक्वायरी में आएगा उनको छोड़ा नहीं जाएगा।
आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं।
हम बिल्कुल मैं कह रहा हूँ, सच कह रहा हूँ, maharashtra में ये राजनीति, गंदी राजनीति जो bjp ने चलाई वो कदापि नहीं चलने देंगी। और आने वाले दिनों में maharashtra में इस तरह की गंदगी राजनीति नहीं हो। जो लोगों ने गंदी गंदी राजनीति maharashtra में की है, ब्लैकमेलिंग की गंदी राजनीति की है, उनको छोड़ा नहीं जाएगा।
मतलब आप, आप मैं अभी भी सोच रहा हूं, आप नाना भाऊ, आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि ईडी के केस में जिन लोगों को गलत तरीके से फंसाया गया maharashtra में, आप उन सब लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे आपकी सरकार आई तो, और उनको जेल में डालेंगे।
मैं कौन से जो गुनहगार रहेगा उस पर कार्रवाई होगी ना,
इसमें ईडी के अधिकारी भी हो सकते हैं, केंद्र सरकार के भी हो सकते हैं क्या, मंत्री भी हो सकते हैं क्या?
बिल्कुल हो गए, क्यों नहीं हो सकते, क्यों नहीं हो सकते? जो लोग इसमें लिंक है, खुद उनके मंत्री लिखते किताब में, छगन भुजबल ने लिखा है, मैं आरोप नहीं लगा रहा, उनका मंत्री लिख रहा है किताब, उसकी किताब भी है उनकी, छगन भुजबल की, दो दिन पहले प्रकाशित किया है, मैं थोड़ी बोल रहा हूँ।
बिना सबूत के कैसे करेंगे लेकिन आप कानूनी कार्रवाई?
अरे मुझे ये मुझे पूरा इंक्वायरी बैठाएंगे हम लोग, इंक्वायरी के आधार पर कार्रवाई करेंगे, ये बोल रहा हूँ।
पहले इंक्वायरी करवाएंगे,
पकड़ के नहीं लाएंगे एकदम कि दुश्मन है तो लेके आओ, ऐसा नहीं होगा। बिल्कुल पूरी उसकी इंक्वायरी की जाएंगी और इंक्वायरी के आधार पर जो भी उसमें इन्वॉल्व है उन पर एक्शन होंगे। उसमें आईपीएस अधिकारी हो गए उनको भी हम छोड़ेंगे नहीं, नेता भी हो सकते हैं, जो भी इंक्वायरी में आएगा वो।
नेता भी हो सकते हैं, प्रधानमंत्री भी हो सकते हैं।
अब प्रधानमंत्री पे डायरेक्ट कार्रवाई नहीं कर सकते ना, स्टेट वाले नहीं कर सकते।
नहीं, आरोप तो आप प्रधानमंत्री पर ही लगाते हैं ना, सारे राजनीतिक आरोप आप उन्हीं पर लगाते हैं, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री।
भाई ईडी ईडी का दुरुपयोग हो रहा है ये मैं नहीं कह रहा हूँ, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात को कहा है, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूँ, ये वास्तविकता माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कही है।
वो ये क्यों वो ये क्यों कह रहे हैं कि हमें गिरफ्तार करने की साजिश ये लोग कर रहे थे? फडणवीस कह रहे हैं uddhav thackeray मुझे गिरफ्तार करना चाह रहे थे।
तो कुछ उनके पास पेपर होगा, सीएम थे वो uddhav thackeray, कुछ उनके आ,
अच्छा, और क्या दूसरी तरफ से भी इस तरह की कार्रवाई की कोशिश हुई थी क्या? क्या फडणवीस जी उद्धव को और महाविकास अघाड़ी के नेताओं को अरेस्ट करना चाह रहे थे क्या?
देखो,
अनिल देशमुख तो खुलकर कहते हैं,
अनिल देशमुख को इन लोगों ने अंदर डाला। अनिल देशमुख ने कहा कि मैं bjp में चले जाता तो मेरी कार्रवाई रुक जाती थी, इस तरह का प्रेशर आ रहा था। जितने भी लोग इसमें आए सब ने यही कहा है। खुद हम उनके साथ मंत्री रहे हुए छगन भुजबल बात कर रहे हैं, ajit pawar बात कर रहे हैं, खुद नवाब मलिक बात कर रहे हैं। तो आखिरी ब्लैकमेलिंग की राजनीति तो maharashtra में हुई है, ये तो छुपी नहीं है।
वो कह रहे हैं आपकी सरकार में तो मुकेश अंबानी के घर के बाहर बॉम्ब ब्लास्ट हो जाते हैं, वसूली रैकेट सौ सौ करोड़ के चल रहे थे,
कहाँ, मुझे यही तो सवाल करना है। आपने सवाल किया है, मैं आपको ही पूछना चाहता हूँ, जब ये केस चली सुप्रीम कोर्ट तक गई तो एक करोड़ पे आई, सौ करोड़ पे से एक करोड़ आई। तो जिस तरह से झूठे केस में फंसाया गया वो तो अनिल देशमुख के केस में तो क्लियर हुआ है, ये मैं थोड़ी बोल रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है। तो न्याय व्यवस्था के ऊपर भी भरोसा ये मोदी जी को नहीं होगा या अमित शाह जी को नहीं होगा, तो इससे और क्या बदतर परिस्थिति देश में होगी।
और कह रहे उद्योगपतियों के घर के बाहर बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे थे, वसूली चल रही थी उनसे भी।
ये तो एलिगेशन था, ये षड्यंत्र था। और षड्यंत्र किसने किया? जो पुलिस कमिश्नर था परमवीर सिंह, उसको कहाँ छुपाया था, कहाँ रखा गया था, सेंट्रल गवर्नमेंट को पूरा पता था। वाजे नाम का आदमी अभी जेल से उसको रिहा किया है, तो वो माफ़ी का गवाहदार उसको किया जा रहा है। तो ये लोग किसके थे, किसके इशारे पे काम कर रहे थे? परमवीर सिंह यहाँ घटना होने के बाद दिल्ली में किसको किसको मिला उसका भी रिकॉर्ड है। तो आखिरी पुलिस ने जिस तरह से उस समय की जो परमवीर सिंह और वाजे, ये दोनों लोगों ने क्या क्या चमत्कार किया, ये इंक्वायरी में आएगा ना।
ओके, एक और बड़ा मुद्दा है इस बार सीट शेयरिंग में हम देख रहे थे, जो इन तीन दलों के अलावा छोटी पार्टियां हैं, समाजवादी पार्टी है या और पार्टियां हैं, उनको आपने कोई सीट नहीं दी। अब उनका ये कहना है उनके नेताओं का कि आपने हरियाणा में वही गलती की, देख लीजिए वहां पर क्या हुआ। आपने मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में भी वहां कुछ जगह ये गलती की, वहां भी देख लीजिए क्या हुआ। कहीं maharashtra में ऐसा तो नहीं कि बड़ा इंडिया गठबंधन ना बनाकर आप गलती कर रहे हैं?
देखो, हमने सभी हमारी अलायंस को साथ ले जाने का कोशिश की है। आज भी समाजवादी पार्टी की बात करते हो तो जी जहाँ पे उनके एमएलए आए थे चुन के, वहाँ पे हमने कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं किया। जितनी भी अलायंस
तो छह आठ सीटें लड़ रहे हैं वो, आठ सीटें लड़ रहे हैं।
तो उन्हें एक्स्ट्रा ज़्यादा सीटें लड़ रहे हैं, तो गलती कौन कर रहा है ये तो आप समझ ही रहे हैं।
आप कितनी सीटें दे रहे थे उनको? आप उनको कितनी सीटें दे रहे थे?
वो डिस्कशन ही करने को तैयार नहीं थे, लेकिन हमने उनकी जो सीटें थी वो सीटों पे हमने कैंडिडेट खड़ा ही नहीं किया।
पहले तो वो पच्चीस मांग रहे थे,
मैं इसलिए तो वह अगले को, जैसे पहले भी हमारे पास बहुत सारी ऐसी पार्टियां थी कि वो दो सौ अट्ठासी भी मांगती थी कभी-कभी, तो ये चलते रहता, मैं उसमें ज़्यादा जाना नहीं चाहता, लेकिन हम दोस्ती निभाना चाहते।
तो कितनी सीटों पर आपने अपने कैंडिडेट नहीं दिए हैं?
तीन सीट पे
तीन सीट पर नहीं दिए महाविकास अघाड़ी ने, तो तीन सीट उनके लिए एक तरह से आपने छोड़ दिए। ओके, आपको लगता है हरियाणा और बाकी जगह भी इस तरह का अगर कोई अरेंजमेंट हो जाता तो congress पार्टी के लिए बेटर रिजल्ट होते?
यहाँ अच्छा रिजल्ट है, यहाँ कोई प्रॉब्लम
बाबू, आपकी राजनीतिक पारी की शुरुआत congress से हुई, उसके बाद आप bjp में चले गए कुछ समय के लिए, फिर आप congress में आ गए, तो बीच में ये जो bjp वाला पीरियड था, जरा इसकी कहानी सुनाइए। congress छोड़कर गए क्यों थे और उसके बाद bjp से मोहभंग कैसे हो गया?
देखो, मैं बाय बर्थ कांग्रेसी हूँ, मेरी शुरुआत ही congress से राजनीति में, क्योंकि मेरे परिवार में कोई राजनीति में नहीं है।
हम्म।
लेकिन कॉलेज के जीवन में ही मैं एन से लेके इस congress विचारधारा से जुड़ा और काम करने लग गया। एमएलए बना, congress से एमएलए बना, तीन बार congress से एमएलए बनने के बाद फिर हमारे यहाँ पर एक मेरे क्षेत्र में एक प्रफुल्ल पटेल नाम का एक व्यक्ति था, देश का सबसे अमीर राजनीति, मैंने, मैं नहीं बोलता हूँ, डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब के सरकार में सबसे अमीर आदमी कोई था तो प्रफुल्ल पटेल था। वो ज़मीन के लोगों को वैल्यू नहीं करता था, अच्छे लोगों को वैल्यू नहीं करता था, कैसे उनकी राजनीति खराब करे उसके ऊपर उनका ज़्यादा ध्यान था। और हमने सोचा कि ठीक है, तो bjp की हालत बहुत बुरी थी maharashtra में। 2009 में तो bjp सुपड़ा साफ हो गई थी maharashtra में। तो उस समय नितिन गडकरी ने हम हमसे बात की, लेकिन हमारे परिवार में ये हुआ कि bjp में नहीं जाना, लेकिन हमारे बड़े भाई ने उसमें मध्यस्थी करके हम आ, हमको जाने की परमिशन मिली। लेकिन 2014 में जब मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना तो बड़ी उम्मीद थी कि जो वादे नरेंद्र मोदी जी ने देश की जनता के लिए किए थे, किसानों के लिए किए थे, तो खुले से वादे करने का काम जब नरेंद्र मोदी जी किया तो हमें भी बहुत भरोसा था। लेकिन समय गुजरता गया, जैसे 2016 आया तो नरेंद्र मोदी जी ने अपना कलर दिखाना का काम शुरू कर दिया, नोटबंदी कर दी, जीएसटी जैसे कानून लाया, बाबा साहब अंबेडकर का फाइनेंशियल जो व्यवस्था थी उसको ख़त्म कर दिया, जो बड़ों से टैक्स लेके हम आखिरी इंसान तक तो पैसे देते थे वो सिस्टम बंद कर कर जीएसटी लाया, देश के सभी लोगों को टैक्स पेयर करवा दिया। तो जब ये नया कानून आया तो ढाई साल में के बाद, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी के सामने किसी को बोलने का अधिकार नहीं थे, जब वो 2014 में प्रधानमंत्री बने तो उनकी सुनो और बाकी के चुप रहो, उनकी मन की बात सुनना पड़ता था। तो हम भी सांसद करके हम सुनते थे, लेकिन ढाई साल के बाद मोदी जी को एक साक्षात्कार हुआ और मोदी जी ने अपने घर में हमारे एमपीज़ को एक झोन कराकर ऐसा अपने घर में बुलाया। तो मध्य प्रदेश, maharashtra और गोवा ऐसे तीन राज्यों के हम लोग एमपी गए, तो सबको पूछा कि ढाई साल में सरकार की उपलब्धियाँ क्या है, लोगों में क्या माहौल है। तो सीनियर सांसदों ने बात शुरू की, सबको डांट डांट के बिठाते थे वो, क्योंकि अपने एरिया के कुछ डेवलपमेंट की बातें काम के बारे में करते थे, लेकिन मोदी जी उनको डांट रहे थे। तो हमने हाथ खड़ा किया, मोदी जी ने कहा हाँ बोलिए। तो हमने यही कहा उनको कि आप जो जीएसटी जैसा एक नया कानून लाया तो इसमें मेरे किसान की भागीदारी क्या है, तो मोदी जी को अच्छा नहीं लगता उनको जवाब पूछना, उनको सवाल पूछना उनके लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि उनकी सुनो, सवाल नहीं करो। तो बोला कि मुझे उनने बोला कि आपको पता है कितना हम किसान को देते हैं? तो मैंने उनको कहा कि मैं खुद ही किसान हूँ। तो मुझे नीचे से ऊपर देखने लगे, ये किसान है। तो ताजुब लगा कि किसान भी एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनता है कि क्या, ऐसा इस तरह से देख रहे थे मुझे। तो बोला क्या देते हैं, उनने पूछा। तो हमने, मैंने उनको कहा कि भाई फर्टिलाइज़र में थोड़ी सब्सिडी देते हो, लेकिन एमएसपी देने का जवाबदारी आपकी है। अगर एक रुपया हमारा किसान खर्चा करेगा तो 25 पैसा भी किसान को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये सोच नहीं बनती सरकार की। तो जीएसटी में एक भागीदारी, क्योंकि मूल उत्पादक जो होता है उसको भी जीएसटी का हिस्सा मिलने वाला था। तो मैंने कहा कि किसान को भी प्रावधान करिए जीएसटी का हिस्सा उनको मिले। तो मोदी जी खोल गए, मोदी जी को अच्छा नहीं लगा। मुझे कहा कि बैठो, मैं बोला नहीं बैठेंगे अभी तो, अब हम बोलेंगे पूरा आप। तो फिर उनने पूछा, मैंने बोला आपने कहा कि ओबीसी का मंत्रालय हम बनाएंगे, 2014 में आपने डिक्लेयर किया था चुनाव में। तो बोला कि मैं मंत्रालय बंद करना चाहता हूँ और तुम मंत्रालय खोलने की बात करते हो। तो ओबीसी विरोधी भी उनकी जो भूमिका थी वो भी मेरे सामने स्पष्ट हुई। देश के किसान और गरीब के बारे में, मीडियम क्लास के बारे में उनकी सोच क्या थी वो भी समझ में आ गई। तो फिर उनकी और मेरी चा-, बातें चालू हुई तो मीटिंग कर, बहस हो गई।
बहस हुई, मतलब मीटिंग में
तो फिर बहस होने से मीटिंग कैंसिल कर दी गई। तो जब देश के प्रधानमंत्री सांसद की बात नहीं सुनना चाहते तो ऐसे समय में उस दल में रह के काम करके क्या फायदा। तो मैं तुरंत अपना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का इस्तीफा दे दिया उसी दिन।
उसी दिन।
तो मेरा ये कहना है कि नरेंद्र मोदी जी ने जीएसटी कानून लाकर, नोटबंदी लाकर देश को डुबाने का काम किया है। और ऐसी, ऐसी व्यवस्था में कुर्सी के लिए रहना ये मेरा कभी स्वभाव नहीं रहा है। मैं जनता की लड़ाई लड़ने वाला रहा हूँ। और बाद में राहुल जी ने मुझे बुलाया, तो मैं गया उनके पास। जाने के बाद उन्होंने कहा कि आपने इतनी बड़ी हिम्मत क्यों की? मैं बोला, मैं किसान आदमी हूँ, मैं पॉलिटिशियन नहीं हूँ, नहीं तुम हमारे साथ काम करो। तो मैंने उनको कहा कि आपके साथ तो काम करूँगा ही मैं, लेकिन मुझे राज्य लेवल पे करना नहीं। बोले मेरे साथ करो, आपको राज्यसभा में देते हैं। बोला मुझे नहीं चाहिए राज्यसभा। बोला विधान परिषद लीजिए, मुझे नहीं चाहिए।
मैं एसेट बन के रहूँगा आपके पास, लायबिलिटी नहीं। तो राहुल जी को भी बड़ा ताजुब लगा कि लोग राज्यसभा और विधान परिषद के लिए कुछ भी करते हैं और ये बोलता है कि नहीं चाहिए। तो मेरा ये इशू ये है कि मैं अभी तक जो लड़ाई मेरी रही है वो पब्लिक के लिए, पब्लिक के लिए
भाऊ, लेकिन आप कितने साल रहे, कितने साल रहे bjp में?
ढाई साल,
14 से और 17 तक।
हाँ,
और ज्वाइन आपने कब किया था bjp?
उन्नीस में,
14 से कितने साल पहले?
दो हजार नौ में, नौ में ज्वाइन किया।
9 में ज्वाइन किया था। ओके, तो 7-8 साल जब रहे bjp में, तब आपको ये एहसास नहीं हुआ कि नरेंद्र मोदी 14 के बाद जब रहे 2.5 साल 3 साल कि वो किसान विरोधी हैं या ऐसा है?
नहीं नहीं, ना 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 ना, ये देखो bjp, नहीं नहीं सुनो ना, तो bjp जब नरेंद्र मोदी जी को फेस बनाया उन्हें मेंबर, प्रधानमंत्री का, तो जो वादे वो कर रहे थे 2014 में, उसी वादों को तो एक्सेप्ट करेंगे ना हम लोग। लेकिन जब वो कुर्सी पे बैठने के बाद जिस तरह से व्यवहार देश की जनता के साथ करना शुरू,
भाऊ, लेकिन 3 बार प्रधानमंत्री बने, उनकी देश की जनता ने उनको 3 बार चुना है।
अरे दो हजार में, अरे सुन, ठीक है ना, झूठ बोलने वाले की दुकान कुछ दिन चल लेती है।
कुछ दिन का
अभी तो प-, अभी तो, आ, बैसाखी पे सरकार आ गई है, अभी रुको, अभी थोड़ा दिन रुको, ज़्यादा दिन नहीं, अभी धीरे धीरे
10 साल तो हो गया।
धीरे धीरे मेरे दिल में
congress का हाल भी देख लीजिए भाऊ, 3 राज्यों में सरकारें रही congress पार्टी की।
देखो, सच को थोड़ा सा, मेरी बात आपको ये भी सु-, समझना चाहिए कि सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं हो सकता।
हो गया अभी हरियाणा में आपका सत्य पराजित।
नहीं नहीं ठीक है ना, वो पराजय नहीं होता, उसको, उसको पराजित नहीं बोलते। जनता के दिल और दिमाग में जब एक बात समझ में आ जाएगी bjp कौन सी, क्या कौन सी पार्टी है, देश के लिए हानिकारक पार्टी है, ये समझना शुरू हो गया है। और जो भी हरियाणा में हुआ है तो फिर कश्मीर में क्यों नहीं हुआ? दस साल के बाद चुनाव लिया, मैं तुमको ही सवाल करता हूँ, दस साल के बाद चुनाव लिया, तीन सौ सत्तर हटा दिया, तो क्यों नहीं जीती bjp?
370 पर आपने तो स्टैंड ही नहीं लिया कोई आज तक।
मेरा बात समझ लो ना, तीन सौ सत्तर हटा भी दिया तो कौन सा जमीन मोदी जी ने वहां जाके खरीदा?
हाँ, और जम्मू में तो अच्छा किया ना उन्होंने प्रदर्शन।
बा-, जम्मू में तो हिंदू के बारे में करेंगे ना, तीन सौ सत्तर के बारे में कश्मीर में क्यों नहीं किया?
हाँ, आपको 6 सीटें आई हैं जम्मू कश्मीर में भाऊ, वो तो उमर अब्दुल्ला की वजह से आप जीत गए।
बात समझ लो ना, मोदी जी क्यों नहीं आए, bjp क्यों नहीं आए, जो तीन सौ सत्तर की कहानी बता रहे हैं? हरियाणा की कहानी आप बता रहे हो, लेकिन वहां की कहानी क्यों नहीं बता रहे हो?
अच्छा, एक, एक बात ईमानदारी से बताइए, आप इतने साल से बाय बर्थ आप कह रहे हैं आप congress में हैं, आपका असेसमेंट क्या है? congress की इतनी बुरी हालत क्यों हो गई, क्या वजह है? 3 राज्यों में रह गए आप, कहां आप 15, 16, 20 राज्यों में राज करती थी congress, और कहां यूपीए की 10 साल की सरकार चलाई, 44 पे 52 पे कैसे आ गए?
देखो, उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव जीवन में होता है, तो ये उतार अब चढ़ाव हमारा ख़त्म हो चुका है, अब हमारा उतार लगेगा। मैं तुमको ये कहना चाहता हूँ, हम अब जीतेंगे, अब आगे जीतेंगे।
चढ़ाव लगेगा मतलब।
ये bjp की जो झूठ वादे जो है, जुमलेबाजी है, वो अब जनता को समझ आ चुकी है। maharashtra में भी मैं आपको अभी से दावा करता हूँ, maharashtra में मेजॉरिटी में maharashtra में महाविकास आघाड़ी की सरकार आएंगी। bjp कुछ भी कर ले, कितना भी कर ले, कितना भी भ्रष्टाचारी पैसा बांटे और मोदी जी रोज यहाँ पे घूमे, maharashtra का उनका एटीएम बंद होना तय है, तय है, उनको वो रोक नहीं सके।
आओ एक सवाल और, मैं बहुत दिन से सोच रहा था आपसे मिलूंगा तो पूछूंगा। sharad pawar साहब ने सोनिया गांधी के विदेशी मूल के मुद्दे पर पार्टी से अलग होकर एनसीपी बनाई थी, उसके बाद आपने उनसे गठबंधन क्यों किया जब उन्होंने आपकी सबसे बड़ी नेता को इस तरह से चैलेंज किया और पार्टी तोड़ी? आज भी आप उनके साथ गठबंधन में हैं।
देखो, गांधी परिवार जो है ये हमेशा त्याग वाला परिवार रहा है। गांधी परिवार ने खुद के बारे में सोचा नहीं, वो देश के बारे में सोचता है, हमेशा देश के लिए सोचा है। इसलिए दो दो शहादत गांधी परिवार की हुई। सोनिया जी जैसे महान नेता, दो बार देश की जनता ने उनको मैंडेट देने के बाद भी वो प्रधानमंत्री नहीं बनी, क्योंकि bjp कहती थी कि ये अगर बनी तो सुषमा जी आज नहीं है तो मैं पूरा मुंडन कर लूँगी और ये कर लूँगी। तो अपोजिशन का भी आवाज़ सुनने वाली गांधी परिवार है। खुद के स्वार्थ के लिए गांधी परिवार जीता है, देश के लिए जीता है। अगर गांधी परिवार के बारे में अगर थोड़ा भी अगर देश का मीडिया भी सोच ले तो भी बहुत बड़ा एक परिवर्तन देश में आ सकता है। लेकिन आज गांधी परिवार के त्याग के बारे में कोई नहीं सोच रहा है। गांधी परिवार हमेशा देश के लिए जिया और देश के लिए जिएगा और हमेशा वही होगा। तो ये जो किसी की गलती हुई तो उसको आ, हम लोग बाजू कर दे, नहीं नहीं बाजू कर दे, ऐसा नहीं होगा।
माफ कर दिया,
जो हमारे विचारधारा के साथ काम करने के लिए तैयार है, देश के लिए काम करने के लिए तैयार है, वो उसने गलती कर भी ली हुई तो उसको माफ़ करके उसको मुख्य धारा में लाने की कोशिश congress पार्टी करते आई है और करती रहेंगी। लेकिन गांधी परिवार का त्याग हमको कोई भूल नहीं सकता देश में।
ठीक है, अब मेरा रैपिड फायर राउंड है जिसमें मैं छोटे छोटे सवाल पूछूंगा भाऊ और छोटा छोटा जवाब देना है। ओके, nana patole maharashtra congress के अध्यक्ष, रैपिड फायर राउंड। पहला सवाल, maharashtra का अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा भाऊ?
महाविकास आघाड़ी का
maharashtra में विपक्ष का अगला नेता कौन बनेगा?
अभी उसका तो कोई जगह नहीं, devendra fadnavis हार रहा है तो अब वो कौन बनेगा बता नहीं सकता।
मतलब अपना चुनाव भी हार रहे हैं वो, लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी नहीं बन पाएंगे।
हाँ,
ओके, maharashtra का अब तक का सबसे अच्छा चीफ मिनिस्टर कौन रहा है?
देखो, वसंत दादा पाटिल, यशवंतराव चौहान, विलासराव देशमुख, ये जो पूरी लीडरशिप हमारे राज्य में रही है, उन्हें हमेशा maharashtra को आगे एक का नाम नहीं, कई मुख्यमंत्री का नाम ले सकते।
ओके, देश का सबसे अच्छा प्रधानमंत्री अब तक का कौन है?
इंदिरा जी और राजीव जी और, अ, नेहरू जी।
ओके, अगला प्रधानमंत्री कौन है?
अगला प्रधानमंत्री rahul gandhi
बनेंगे? कब बनेंगे?
2029 में।
29 तक, यानी ये सरकार सेफ लग रही है आपको?
ये तो अभी, अभी maharashtra में हमको बहुमत की सरकार लाने दो, क्या होता देखो,
यानी ये सरकार गिर सकती है?
कुछ भी हो सकता। बैसाखी पे है मोदी जी खुद के पैरों पे कहाँ खड़े हैं, नीतीश कुमार के और चंद्रबाबू नायडू के पैरों पे खड़े हैं।
ओके, क्या ajit pawar को महाविकास अघाड़ी में लेने का दरवाजा खुला है?
वो sharad pawar जी निर्णय लेंगे,
eknath shinde को महाविकास अघाड़ी में ले सकते हैं?
वो uddhav thackeray जी निर्णय लेंगे।
क्या uddhav thackeray महायुति में जा सकते हैं?
इम्पॉसिबल,
इम्पॉसिबल। sharad pawar bjp के साथ जा सकते हैं?
इम्पॉसिबल।
पहले तो गए हैं भाऊ, 14 में असेंबली में सपोर्ट किया, उसके बाद ajit pawar को भेजा, ये ajit pawar का कहना है।
वो तब तक bjp उनके बाटे नहीं गई थी, अभी घर तोड़ दिया तो अभी इम्पॉसिबल।
ओके, nana patole सीएम बनेंगे?
हाईकमांड डिसीजन लेंगे,
uddhav thackeray सीएम बन सकते हैं?
वो भी हाईकमांड डिसीजन,
सुप्रिया सुले सीएम बन सकती है?
वो भी हाईकमांड डिसीजन लेंगे।
फडणवीस सीएम बन सकते हैं?
वो चुन के नहीं आ सकते,
सीएम शिंदे दोबारा सीएम बन सकते हैं?
वो तो पॉसिबल ही नहीं,
नहीं पॉसिबल है। शिंदे सीएम नहीं बन सकते। अगर मान लीजिए उनको बहुमत आ गया, अगर मान लीजिए, तब भी नहीं बनेंगे, मतलब bjp उनको नहीं बनाएगी, bjp अपना सीएम बनाना चाहेगी, आपको ऐसा लगता है?
पॉसिबल ही नहीं, वो आती नहीं है, उनका अलायंस ही नहीं आता तो कहाँ से उसकी चर्चा क्यों कर रहे हो?
और ajit pawar सीएम बन सकते हैं?
अब जो महा-, उनका महायुति स-, पावर में नहीं आ सकती तो कहाँ से बनेगी?
अब मैं कुछ नाम लूंगा तो जो पहला शब्द आपके मन में आता है वो आपको बोलना है। नरेंद्र मोदी,
सबसे फेलियर देश का प्रधानमंत्री,
अमित शाह,
सबसे देश का फेलियर गृह मंत्री,
devendra fadnavis,
वो भी maharashtra का सबसे फेलियर गृह मंत्री,
rahul gandhi,
देश को जोड़ने वाला, आ, जननेता,
प्रियंका गांधी।
वो इंदिरा जी की छाप उनके बीच में
आपको लगता है कि इंदिरा जी वाला रोल भी प्ले कर पाएंगी वो congress पार्टी में?
कर पाएंगे,
संसद में स्वागत आ रही है वायनाड से उपचुनाव लड़के जीत के।
बिल्कुल जीत के आएंगे।
ओके, sharad pawar,
sharad pawar जी एक सीनियर और आ, समझदार नेता है।
चाणक्य नहीं कहेंगे आप उन्हें?
नहीं, हम चाणक्य राजनीति में चाणक्य वगैरह ये अमित शाह के लिए लगते हैं, जो झूठ बोल के राजनीति,
नहीं, आपके अहमद पटेल जी को भी तो चाणक्य कहा जाता था।
वो मीडिया बोलती थी।
ajit pawar,
ajit pawar चाचा भतीजे का रोल चला रहे हैं।
uddhav thackeray,
वो भी एक आवाज़ है maharashtra की,
असदुद्दीन ओवैसी
वो maharashtra में उनका कोई स्थान नहीं।
नहीं है? अखिलेश यादव
अखिलेश यादव एक विचारधारा के साथ चलते हैं, समाजवादी विचार है maharashtra में, वो लोग मानता है।
ठीक नेता है, ठीक नेता है।
हाँ, हाँ।
अबू आजमी।
और वो आदमी एक अलग लाइन लेके चलते हैं।
<laughs> ओके nana patole जी, मुझे बहुत मजा आया आपके साथ ये इंटरव्यू करने में। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद।